नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा पुलिस फीमेल कांस्टेबल के रिजल्ट को लेकर बड़ी अपडेट है। अगर आप इसके बारे में जानने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच सके। तो साथियों, आपको पता होगा कि हरियाणा पुलिस रिजल्ट के बारे में हमने दीपावली के आसपास ही वीडियो बना दिया था, यानी कि एग्ज़ाम के तुरंत बाद ही, जब आपके पास इन्फॉर्मेशन आ रही थी कि 15 नवंबर से हरियाणा पुलिस के फिजिकल शुरू हो जाएंगे या होने की संभावना है, तब हमने वीडियो बनाई थी कि 15 तारीख से फिजिकल की जो बात कर रहे थे वह पॉसिबल नहीं हो पाएगा। ये प्रूफ भी साथियों हमने उस वीडियो में बताया था। और उस वीडियो में हमने जो रिजल्ट के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी थी या आंसर की के बारे में, साथियों पहले का डाटा है ही, जिसमें हमने आपको बताया था कि 6 या 7 तारीख के लगभग आपके आंसर की आने की संभावना है, तो 8 तारीख के लगभग आपके आंसर की आ भी गई थी। और साथियों हमने इसके बारे में ऑब्जेक्शन लगाने की डेट भी आपको लगभग बता दी थी कि इस तारीख तक लगभग ऑब्जेक्शन मांगे जाएंगे। अब बात करें साथियों, हमने क्यों कहा था कि 15 नवंबर से फिजिकल नहीं होंगे, तो साथियों ये भी इस वीडियो में प्रूफ के तौर पर बताया था कि 23 तारीख तक तो स्टाफ नर्स के डीवी चल रही हैं, तो स्टाफ नर्स और ए एम एन एम के डीवी चलेंगे, तो इससे पहले तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि परेड ग्राउंड सेक्टर 5 के अंदर ही H S S C male constable के फिजिकल लेने की पूरी पूरी संभावना है। तो साथियों हमने 25 के बाद की बात कहा था, तो 25 के लगभग ही आपका रिजल्ट आने की अभी भी संभावना है। जी हाँ साथियों, 25 नवंबर के लगभग ही आपका रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना जताई जा रही है। हो सकता है नवंबर महीने के लास्ट वीक में आकर और आपका दिसंबर के फर्स्ट वीक में फिजिकल शुरू हो जाए, या हो सकता है नवंबर के लास्ट में भी शुरू हो जाए। तो साथियों दिसंबर के फर्स्ट वीक में 2-4 दिन का अगर अंतर भी रहता है तो कोई ज़्यादा फर्क नहीं। आप अपनी तैयारी फिजिकल की जारी रखें। क्यों तै-, तैयारी जारी रखें साथियों, आपने देखा होगा या अगर किसी कैंडिडेट ने नहीं देखा तो हमारे Telegram Channel पर वो पीडीएफ भी उपलब्ध है जो एसआई मेल की। जी हाँ साथियों, एसआई मेल के अंदर जो डिटेल रिजल्ट डाला था फिजिकल का, जो कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई हुए या क्वालिफाई हुए उनकी डिटेल डाली थी, तो उसमें साथियों एक एक सेकंड से आपने देखा होगा, एक एक सेकंड से कैंडिडेट सिलेक्शन से रह गए, एक सेकंड। तो इसलिए जो कैंडिडेट तैयारी करने वाले हैं, ज़्यादातर कैंडिडेटों के 12 मिनट का समय दिया गया था साथियों 2.5 किलोमीटर के लिए, तो उसमें ज़्यादातर कैंडिडेटों के 12 मिनट से 12.5 मिनट के बीच ही टाइमिंग आ रहा है, यानी कि उस आधे मिनट के अंदर ही लोग डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं। तो वो साथियों जो 1 मिनट या आधा मिनट होता है कवर करने का, उसी में आपकी टाइमिंग देखी जाती है, क्योंकि फेल तो कैंडिडेट 1 सेकंड या माइक्रो सेकंड से भी फेल हो सकता है। ये चिप वाला सिस्टम है, जो पहले वाला रस्से वाला सिस्टम नहीं है कि 1 सेकंड के लगभग आने वाले कैंडिडेटों को अंदर कर लिया जाएगा। अब तो साथियों चिप से क्वालिफाई और डिस्क्वालीफाई होते हैं, इसलिए आप अपनी तैयारी जारी रखें। अगर एक दो दिन लेट भी आता है रिजल्ट तो आपका फ़ायदा रहेगा, लेकिन साथियों आप नवंबर के लास्ट वीक के अंदर ही रिजल्ट आने की पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन हमें मिल रही है। सौ परसेंट तो HSSC के बारे में कोई भी नहीं कह सकता, क्योंकि वो खुद भी अपना शेड्यूल चेंज कर लेते हैं अगर किसी भी कारणवश। तो साथियों अभी तक जो इन्फॉर्मेशन मिली है रिजल्ट की, क्योंकि बार बार कमेंट आ रहे थे कि रिजल्ट कब आएगा, हम ज़्यादा वीडियो नहीं बनाते क्योंकि जो चीज़ हमने बता दी, हमने पहले ही बता दिया कि नवंबर के लास्ट में आएगा। आंसर की के बारे में बताया था, वो हमारा स्टीक एकदम विश्लेषण निकला साथियों। अब हमने रिजल्ट की नवंबर के लास्ट में पहले ही बता रखी है, फिर भी कई कैंडिडेटों के कमेंट आ रहे थे, इसलिए हमें मजबूरी से वीडियो बनाना पड़ा। अब आपके ऊपर है, आप क्या सोचते हैं। हमारे हिसाब से अभी भी साथियों नवंबर लास्ट में ही मेल कांस्टेबल का रिजल्ट आने की संभावना है। अभी भी जो पहले वाली बात है वो भी अभी भी यही इन्फॉर्मेशन है साथियों। अगर इन्फॉर्मेशन में कुछ चेंजमेंट होता है तो आपके साथ शेयर कर दी जाएगी, वरना हम बार बार वैसे वीडियो नहीं बनाते कि रिजल्ट अब आ रहा है। व्यूज के लिए नहीं साथियों, आप तक जो इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जानी है वो हम समय पर पहुंचाते हैं सबसे पहले। तो ऐसी ही अपडेट रेगुलर पाने के लिए चैनल के साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।